हेलो बच्चों, welcome back to the channel. हम लोग अपनी One shot revision सीरीज कर रहे हैं और आज Macro Economics के अंदर जो हमारा टॉपिक है वो है balance of payment. बहुत सिंपल सा टॉपिक है balance of payment, बहुत छोटा सा टॉपिक है। पूरी वीडियो में स्टार्ट टू एंड आप मेरे साथ बने रहेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। Balance of payment क्या होता है इसको पढ़ते हैं। Balance of payment एक ऐसा अकाउंट है जिसके अंदर हम रिकॉर्ड रखेंगे हर उस इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन का जो ट्रांजैक्शन हमारे देश के रेसिडेंट और बाकी देशों के रेसिडेंट्स के बीच में होती हैं during a given period of time. आमतौर पर एक साल में हमारे लोगों ने, हमारे देश के लोगों ने बाहर की दुनिया के साथ, बाहर के देशों के साथ जितनी भी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस करी हैं, जितनी भी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस करी हैं, जिनके द्वारा या तो inflow होगा या outflow होगा फॉरेन currency का, foreign exchange का। Foreign exchange हमको पता है, डॉलर, पाउंड वगैरह। तो ऐसी सारी ट्रांजैक्शन जो हमारे लोग, हमारे देश के लोग एक साल भर में बाकी सारे रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ करेंगे, उन ट्रांजैक्शंस से जितना भी inflow ऑफ foreign currency होगा और outflow ऑफ foreign exchange या foreign currency होगा, उसको हम एक रिकॉर्ड में रखेंगे, एक उसका एक अकाउंट बनाएंगे। तो balance of payment एक ऐसा अकाउंट है जिसमें हम ये सारी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं। सबसे मुद्दे की बात आपको याद रखनी है, ये इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस हैं, ये डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस नहीं हैं। ठीक है, हमारे देश की ट्रांजैक्शन बाकी के देशों के साथ जो हो रही हैं। Balance of payment account like a typical business account is based on double entry system. ये double entry system में बेस्ड है, यानी कि एक ऐसा रिकॉर्ड है जिसके अंदर एक Debit side है, एक Credit side है। ठीक है, अब any transaction which brings foreign exchange into the country is recorded on the credit side, and whereas any transaction that causes a country to lose foreign exchange or results in outflow of foreign exchange is recorded in the debit side. तो एक ऐसा अकाउंट है BOP जिसमें एक है डेबिट और एक है Credit side. Debit side है हमारे foreign exchange के इंडिया से outflow होने की, बाहर जाने की, और जो Credit side ऑफ BOP है वो है बाहर से dollar, pound, foreign exchange India में आने की। तो क्रेडिट inflow के लिए है, डेबिट outflow के लिए है। अब आप खुद सोच के देखो, कोई भी ट्रांजैक्शन जिससे हमारे देश से बाहर जाता है पैसा, वो डेबिट में आएंगी, यानी कि outflow. जैसे कि जब हम कोई सामान इंपोर्ट करते हैं तो उसकी पेमेंट हमको बाहर चुकानी पड़ती है, तो यहां से foreign exchange बाहर चली जाती है। फिर जब हम कुछ पैसा बाहर ट्रांसफर करते हैं, मान लो मेरा कोई रिश्तेदार, भाई या दोस्त वगैरह बाहर रहता है और उसको मैं यहां से पैसे ट्रांसफर कर देता हूं, तो वो ट्रांसफर टू abroad या लेंडिंग टू abroad, बाहर किसी को लोन चाहिए तो इंडिया से कोई बैंक या इंडिया का कोई नागरिक बाहर किसी देश को लोन दे तो उससे भी यहाँ से foreign exchange बाहर चली जाएगी। फिर अगर मैं बाहर जाके कोई इन्वेस्टमेंट कर दूं, मैं यहाँ से जाके बाहर कोई अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में कोई बिजनेस स्टार्ट करूं और इन्वेस्टमेंट करूं, तो वो भी यहाँ से पैसा आउटफ्लो क्रिएट करेगा। फिर अगर मैं बाहर जाके कोई एसेट्स परचेज कर लूं तो वो भी यहाँ से foreign exchange का आउटफ्लो क्रिएट करेगा। इसी का उल्टा कर दो तो वो इनफ्लोज हो जाएंगे। एक्सपोर्ट यानी कि जब हम यहां से सामान बाहर भेजेंगे तो बाहर से foreign exchange इंडिया में आएगा, तो inflow of foreign exchange. फिर बाहर से ट्रांसफर्स या रेमिटेंस आती हैं। अब हमारा कोई रिश्तेदार, भाई, दोस्त वगैरह बाहर रहता है, वो इंडिया में कुछ डॉलर भेज रहा है, तो that is also transfer और रेमिटेंस। फिर अगर हम अपने बिजनेस के लिए, अपने पर्सनल पर्पस के लिए या किसी भी और अन्य पर्पस के लिए बाहर से बोरोइंग्स कर लेते हैं, पैसा बोरो कर लेते हैं, लोन ले लेते हैं, तो वहां से पैसा foreign exchange में इंडिया में आएगा। और अगर कोई बाहर की कंपनी या बाहर का कोई इन्वेस्टर इंडिया में इन्वेस्ट करे पैसे, तो वो अपने साथ फॉरेन currency, foreign exchange लेके आएगा देश के अंदर, तो that will result in inflow of foreign exchange. तो दो बातें हैं BOP के अंदर, सिंपली दो बातें, एक inflow और एक आउटफ्लो। ठीक है, पैसा foreign exchange का कितना आया देश में उसका रिकॉर्ड, और कितना पैसा यहां से foreign exchange के रूप में बाहर चला गया उसका रिकॉर्ड, बस। और इसके अंदर BOP में कुछ नहीं आता है। ठीक है, सो BOP की आपको डेफिनेशन समझ आ गई है। अब जो BOP है उसके कंपोनेंट्स होते हैं दो। BOP के अंदर दो तरह के अकाउंट बनते हैं, एक होता है करंट अकाउंट और एक होता है कैपिटल अकाउंट। ठीक है, अभी पहले हम करंट अकाउंट को पढ़ते हैं। BOP के अंदर दो पार्ट्स होंगे, एक होगा करंट अकाउंट ऑफ BOP और एक होगा कैपिटल अकाउंट ऑफ BOP। तो दो होंगे BOP के कंपोनेंट्स। फर्स्ट थिंग फर्स्ट, हम पढ़ेंगे करंट अकाउंट BOP क्या होता है। तो करंट अकाउंट BOP के अंदर एक है विजिबल ट्रेड और एक है इनविजिबल आइटम्स। दो बातें, विजिबल ट्रेड और इनविजिबल आइटम्स। विजिबल ट्रेड के अंदर आती हैं दो चीजें, एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स यानी कि एक्स और इंपोर्ट ऑफ गुड्स यानी कि एम। अब जितना भी सामान गुड्स इंडिया से एक्सपोर्ट होते हैं उसको हम एक्स एक्सपोर्ट बोलते हैं, विजिबल ट्रेड, देखा जा रहा है ना ट्रेड, वो सामान जा रहा है एक्सपोर्ट। और जितना भी सामान बाहर से इंडिया में आ रहा है उसको हम बोलते हैं इंपोर्ट ऑफ गुड्स यानी कि एम। तो अगर एक्स में से हम एम को माइनस कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा balance of trade, balance of trade जिसको हम बोलते हैं BOT। तो करंट अकाउंट BOP के अंदर एक आइटम होती है गुड्स से रिलेटेड जिसको बोलते हैं visible trade. Total export of goods से हमारे पास inflow होता है और टोटल इंपोर्ट ऑफ गुड्स से हमारा outflow होता है। तो अगर हम एक्स यानी कि इम्पो, अ, inflow because of export में से एम माइनस कर दें outflow because of import, तो हमारे पास बैलेंस ऑफ ट्रेड आ जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया करंट अकाउंट BOP का एक पार्ट। फिर दूसरे पार्ट में आते हैं इनविजिबल्स। इनविजिबल में होती हैं तीन चीजें, एक फैक्टर सर्विसेज से कमाई गई इनकम, दूसरा नॉन फैक्टर सर्विसेज से कमाई गई इनकम, और तीसरा करंट ट्रांसफर्स। तो तीनों ये क्या है, इनविजिबल आइटम्स। फैक्टर सर्विसेज, तो फैक्टर सर्विसेज के अंदर क्या क्या आ गया? फैक्टर सर्विसेज वो है जिसके द्वारा हम रेंट, इंटरेस्ट, वेजेस और प्रॉफिट कमाते हैं। तो इंटरेस्ट, डिविडेंड, प्रॉफिट और कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज से जो हमारी इनकम होती है या जो हमें पे करना पड़ता है वो फैक्टर सर्विसेज के अंदर आती हैं। अब जो फैक्टर सर्विसेज हम लोगों ने बाहर प्रोवाइड करी उससे हमारे पास inflow आएगा, inflow ऑफ foreign currency, और जो हमने यहां से बाहर प्रोवाइड करी उससे हमारा outflo हो जाएगा, outflo ऑफ foreign exchange. ठीक है, सेकंड कंपोनेंट है non factor services. Non factor services like business, shipping, insurance, banking, tourism, software services, these also involve payments in term of revenue. तो नॉन फैक्टर सर्विसेज और फैक्टर सर्विसेज, ये दो कंपोनेंट हो गए हमारे इनविजिबल के अंदर। ठीक है, दोनों ही सर्विसेज हैं, एक फैक्टर सर्विसेज हैं और एक नॉन फैक्टर सर्विसेज हैं। उसके बाद आता है करंट ट्रांसफर्स। करंट ट्रांसफर्स क्या होते हैं? Current transfer refers to the transfers for free. These are unilateral transfers by way of gifts, grants, donation, remittance because residents of the country receive them for free. तो करंट ट्रांसफर्स के अंदर क्या-क्या आएगा? हर वो पैसा जो हम रिसीव कर रहे हैं या हम पे कर रहे हैं abroad, जिस, जिसके अगेंस्ट या जिसके बदले में कोई और सर्विसेज या कोई और काम नहीं किया गया है, यानी कि दीज आर यूनिलैटरल। क्या है ये? यूनिलैटरल। यूनिलैटरल मींस एक तरफी, मुझे सिर्फ मिली है ये इनकम्स लेकिन मैंने ये कमाई नहीं है। जैसे कि गिफ्ट्स, ग्रांट्स, डोनेशन। जब हमें कोई गिफ्ट मिलता है तो उसके बदले हम कुछ करते नहीं हैं। जब हमारे को कोई डोनेशन मिलती है तो उसके बदले हम कोई एक्टिविटी परफॉर्म नहीं करते हैं। ठीक है, तो ये यूनिलैटरल है, फ्री में मिली है, लेकिन मिलने से इसमें inflow होगा और देने से इसका outflo होगा। तो करंट अकाउंट ऑफ BOP के अंदर दो चीजें आपको याद रखनी है। फर्स्ट, एक है विजिबल ट्रेड और दूसरा है इनविजिबल्स। विजिबल ट्रेड के अंदर सिर्फ बातें हो रही हैं गुड्स की, सिर्फ गुड्स की, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट। और इनविजिबल के अंदर बातें हो रही हैं factor services, non factor services और करंट ट्रांसफर्स की। और आगे चलते हैं। अब अगर आप एक्सपोर्ट में से इंपोर्ट को घटा दो, यानी कि एक्स माइनस एम करो, तो आपके पास एक वैल्यू आती है जिसको हम बोलते हैं बीओटी, बैलेंस ऑफ ट्रेड। ठीक है, इसको हम बोलते हैं बैलेंस ऑफ ट्रेड। अब ये पॉजिटिव भी आ सकता है और ये नेगेटिव भी आ सकता है। सर पॉजिटिव कब आएगा? पॉजिटिव तब आएगा जब हमारे exports इंपोर्ट से ज़्यादा होंगे, और नेगेटिव कब आएगा? जब हमारे इंपोर्ट एक्सपोर्ट से ज़्यादा होंगे। बेहतर क्या है किसी भी देश के लिए? बेहतर ये है कि हमारा जो बैलेंस ऑफ ट्रेड है वो पॉजिटिव अगर आता है तो वो हमारे लिए बेहतर पोजीशन है। ठीक है, फिर एक फॉर्मूला हमें और याद रखना है इसके अंदर, वो है गुड्स एंड सर्विसेज का बैलेंस कैसे निकलता है। गुड्स एंड सर्विसेज का बैलेंस, देखो गुड्स का बैलेंस क्या है? बैलेंस ऑफ ट्रेड। ये जो बैलेंस ऑफ ट्रेड है ये गुड्स का बैलेंस है, तो बैलेंस ऑफ ट्रेड तो आएगा ही गुड्स एंड सर्विसेज के कंबाइंड बैलेंस के अंदर। ये क्या है? गुड्स एंड सर्विसेज का कंबाइंड बैलेंस। कंबाइंड बैलेंस कैसे निकलता है? गुड्स एंड सर्विसेज, तो एक तरफ गुड्स, गुड्स तो आना ही है, बैलेंस ऑफ ट्रेड तो आना ही है इसके अंदर, तो export minus import of goods तो आना ही है, प्लस और क्या आएगा इसके अंदर? बैलेंस ऑफ सर्विसेज। अब बैलेंस ऑफ सर्विसेज में क्या आता है? Payment received on account of non factor services minus payment to rest of the world on account of non factor services. तो ये जो सर्विसेज हैं यहाँ पर गुड्स प्लस सर्विसेज, तो ये जो सर्विसेज हैं ये सिर्फ केवल कौन सी हैं? नॉन फैक्टर सर्विसेज, ये फैक्टर सर्विस नहीं है। तो balance of goods and services निकलता है BOT plus balance of non factor service. तो आप ये ऐसे याद रखोगे, balance of trade plus balance of non factor services is called goods and services का कंबाइंड बैलेंस। अगर आपको कोई क्वेश्चन आएगा ऐसे निकालने के लिए तो आप इस तरह से निकाल सकते हो। फिर इनविजिबल का बैलेंस क्या होगा? इनविजिबल बैलेंस, इनविजिबल बैलेंस जैसे विजिबल ट्रेड था गुड्स का, इनविजिबल के अंदर आती थी तीन चीजें, factor service, non factor service और करंट ट्रांसफर्स। तो तीनों को अगर हम ऐड कर दें, non factor services, factor services और ट्रांसफर्स, तो हमारे पास इनविजिबल का बैलेंस आ जाएगा। ठीक है, तो हमारे पास करंट अकाउंट का टोटल बैलेंस कैसे आएगा? अगर हम विजिबल बैलेंस और इनविजिबल बैलेंस को जोड़ देंगे तो हमारे पास टोटल करंट अकाउंट का बैलेंस आ जाएगा। यानी कि अगर मैं ट्रेड का balance, balance of trade, visible items और इनविजिबल आइटम्स का बैलेंस जोड़ दूं तो मेरे पास टोटल करंट अकाउंट का बैलेंस आ जाएगा। अब ये करंट अकाउंट का बैलेंस दोनों आ सकते हैं, ये सरप्लस भी आ सकता है यानी कि पॉजिटिव, और ये डेफिसिट में भी आ सकता है यानी कि नेगेटिव। ठीक है, So current account surplus shows that earning from rest of the world is greater than spending abroad. तो जब हमारा करंट अकाउंट का बैलेंस पॉजिटिव आएगा, सरप्लस में आएगा, इसका मतलब क्या है कि बाहर से डॉलर ज़्यादा आ रहे हैं, बाहर से foreign exchange ज़्यादा आ रहा है और यहाँ से foreign exchange कम जा रहा है। इसका मतलब हमारी कमाई बाहर से ज़्यादा हो रही है और हमारा जो खर्चा बाहर की तरफ हो रहा है वो कम हो रहा है। और ये एक अच्छी पोजीशन है देश के लिए। It is a healthy economic position for the country कि अगर हमारा करंट अकाउंट का जो बैलेंस है वो सरप्लस में आए। ठीक है, अगर हमारा करंट अकाउंट का बैलेंस डेफिसिट में आ गया, डेफिसिट मतलब अगर हमारा करंट अकाउंट का बैलेंस नेगेटिव आ गया, और वो कब आएगा? जब बाहर डॉलर ज़्यादा चले गए या बाहर currency ज़्यादा चलेगी है foreign exchange की, और बाहर से हमने कमाई foreign exchange कम है, तो inflow जब कम होगा और आउटफ्लो जब ज़्यादा होगा तो हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट में आ जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। ठीक है, this indicates that we are spending more than what we are receiving from rest of the world. The country having a deficit in current account must finance it by selling the assets or borrowing. Thus, a current account deficit is financed by capital account surplus. अब एक बात आपको समझनी यहाँ पर जरूरी है, अगर करंट अकाउंट बैलेंस डेफिसिट में है, यानी कि अगर हमारे करंट अकाउंट में डेफिशिएंसी है, नेगेटिव है, इसका मतलब अगर हमने ज़्यादा foreign exchange बाहर भेज दी है और बाहर से आई कम है। एक एग्जाम्पल लेते हैं, अगर मान लो हमारा inflow of foreign exchange hundred dollars है और हमारा outflow of foreign exchange 150 dollars है, तो इसका मतलब हमारा जो करंट अकाउंट का बैलेंस है वो बैलेंस 50 नेगेटिव आ रहा है, यानी कि डेफिसिट बैलेंस है हमारे करंट अकाउंट के अंदर। अब जब भी हमारा करंट अकाउंट का बैलेंस नेगेटिव होगा, डेफिसिट में होगा, तो इसको पॉजिटिव करना पड़ेगा, इसको शून्य करना पड़ेगा, इसको जीरो करना पड़ेगा, इसको काउंटर बैलेंस करना पड़ेगा। ठीक है, अब कहता है कि ये इसको काउंटर बैलेंस करने के लिए हमारे को ये जो पचास डॉलर हमारे बाहर ज़्यादा चले गए, बाहर से लाने भी तो पड़ेंगे। बड़ी सिंपल सी बात है, अगर मैंने पैसा बाहर ज़्यादा भेज दिया है फिफ्टी डॉलर्स जो कि यहाँ पर दिख रहा है, तो मुझे यही फिफ्टी डॉलर्स वापस लाने भी पड़ेंगे, और लाने की जिम्मेदारी फिर किस पे हो जाएगी? हमारे balance of payment के दूसरे कंपोनेंट पे। दूसरा कंपोनेंट क्या होता है? कैपिटल अकाउंट। तो अभी एक बात को समझो, जो balance of payment है उसके दो पार्ट हैं, एक है करंट अकाउंट ऑफ BOP और एक है कैपिटल अकाउंट BOP।
ठीक है, एक करंट अकाउंट, एक कैपिटल अकाउंट। अब देखो करंट अकाउंट में भी inflow है और करंट अकाउंट में भी आउटफ्लो है। डॉलर्स आ रहे हैं, फॉरेन currency आ रही है, foreign exchange आ रही है देश में, inflow, और यही foreign exchange किसी कारण से बाहर भी जा रही है, आउटफ्लो। इसको फिर हम माइनस करते हैं आपस में, इन और आउटफ्लो को हम माइनस करते हैं तो हमारे पास इसका एक बैलेंस आता है, करंट अकाउंट का बैलेंस आता है। अब वो जो करंट अकाउंट का बैलेंस है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, वो नेगेटिव भी हो सकता है। अगर वो पॉजिटिव है तो तो बहुत अच्छी बात है, यानी कि हमारे पास बाहर से डॉलर ज़्यादा आ गए हैं, हमारे पास surplus of foreign currency create हो गया देश के अंदर, which is good, a healthy sign for the economy. पर अगर हमारे करंट अकाउंट के अंदर नेगेटिव हो गया है, डेफिशिएंसी हो गई है, कमी पड़ गई है हमारे को foreign exchange की, तो फिर इस नेगेटिव को पूरा करने का दायित्व, इस नेगेटिव को पूरा करने की जिम्मेदारी किसके ऊपर आ जाएगी? इस BOP के दूसरे पार्ट पे, इस BOP के सेकंड कंपोनेंट पे, which is called capital account BOP. अब ये जो कैपिटल अकाउंट BOP है ना, इसके अंदर भी दोनों चीजें होती हैं, inflow भी होता है और आउटफ्लो भी होता है foreign exchange का। लेकिन इसमें मोटे तौर पर जो inflow आउटफ्लो होता है वो एसेट्स और लाइबिलिटीज को देख के होता है, एसेट्स और लाइबिलिटी से रिलेटेड होता है। अभी जब हम इसके ऊपर आएंगे तब हम चर्चा करेंगे। तो मोटे तौर पर आपको balance of payment का स्ट्रक्चर समझ आना चाहिए। तो एक हो गया करंट अकाउंट BOP जो हमने समझ लिया, उसके अंदर दो पार्ट। तो एक बार फिर से, जो करंट अकाउंट है उसके अंदर हमारे पास दो पार्ट हैं, एक है विजिबल और एक है इनविजिबल। जो विजिबल है वो गुड्स से रिलेटेड है, और जो गुड्स हैं उसका या तो एक्सपोर्ट होता है या उनका इंपोर्ट होता है। एक्सपोर्ट एक्स जितने पैसे बाहर से आए, माइनस इंपोर्ट एम जितने पैसे यहां से बाहर चले गए। तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा बैलेंस ऑफ ट्रेड। ठीक है, एक तो ये पार्ट हो गया करंट अकाउंट BOP का। उसके बाद आती है इनविजिबल आइटम्स। इनविजिबल के अंदर होती हैं तीन चीजें, एक होता है फैक्टर सर्विस, एक होता है नॉन फैक्टर सर्विस और एक होता है करंट ट्रांसफर्स। करंट ट्रांसफर्स बहुत सिंपल, करंट ट्रांसफर्स वो होते हैं जो यूनिलैटरल हैं, जैसे गिफ्ट्स, ग्रांट्स, डोनेशन, चैरिटी, ये सारी चीजें क्या हैं? करंट ट्रांसफर। ये एक तरफी हैं, हमको अगर मिली तो इसके बदले हमने कुछ नहीं किया, और अगर हमने किसी को दिया तो उसने हमारे लिए कुछ नहीं किया। ठीक है, फिर होती है factor services, rent, interest, wages, profit जो हम कमाते हैं वो हमारी फैक्टर सर्विसेज के अंदर आ गई, और जो नॉन फैक्टर सर्विसेज हैं वो अलग हो गई सारी की सारी, जैसे कि बिजनेस एंटिटीज कमाती हैं, बैंकिंग, शिपिंग, टूरिज्म, टेलीकॉम, ये सारी की सारी। ठीक है, अब अगर हम अपने करंट अकाउंट का ओवरऑल बैलेंस निकालना चाहते हैं करंट अकाउंट का, तो उसके अंदर एक इन सभी का बैलेंस आएगा और एक ये बैलेंस ऑफ ट्रेड आएगा। जब हम इन दोनों को जोड़ देंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो हमारे करंट अकाउंट का बैलेंस होगा, which can be positive, which can be negative, which can be zero. Zero का मतलब जितना पैसा इंडिया में आया और जितना पैसा इंडिया से बाहर गया वो बराबर हो गया foreign exchange में। प्लस का मतलब बाहर से inflow ज़्यादा और यहाँ से outflow come, which is a good sign, healthy for the economy. और नेगेटिव का मतलब बाहर से पैसा जो आया वो कम है और यहाँ से पैसा जो बाहर गया है वो ज़्यादा है। अब यहाँ पर जो नेगेटिव है इसको हम डेफिसिट बोलते हैं और इस डेफिसिट को पूरा करना है करंट अकाउंट से। ठीक है, यहाँ तक हम इसको छोड़ देते हैं, आगे चलते हैं। अब बैलेंस ऑफ ट्रेड यानी कि BOT और बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट यानी कि BOCA में क्या अंतर है? बैलेंस ऑफ ट्रेड और बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट में क्या अंतर है? बड़ा सिंपल सा, बैलेंस ऑफ ट्रेड तो एक अंग है, एक पार्ट है बैलेंस टोटल करंट अकाउंट का। देखो यहाँ पर लिखा ना हमने, ये जो करंट अकाउंट है टोटल, इसका केवल ये एक पार्ट है। विजिबल ट्रेड का जो बैलेंस है उसको हम BOT बोलते हैं, जो कि पूरे करंट अकाउंट का एक छोटा हिस्सा है। और जो हमारा बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट है वो तो हमारा ओवरऑल करंट अकाउंट का बैलेंस है, और ओवरऑल करंट अकाउंट का बैलेंस दोनों को जोड़ के आएगा, विजिबल को भी और इनविजिबल को भी। तो इसका मतलब ये समझ आता है कि जो बैलेंस ऑफ ट्रेड है वो सिर्फ सिर्फ गुड्स का है, विजिबल आइटम का है, लेकिन जो बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट है वो सभी का है। इसमें गुड्स भी आ जाएँगे, सर्विसेज भी आ जाएँगी, फैक्टर नॉन फैक्टर, और इसके अंदर करंट ट्रांसफर्स भी आ जाएँगे। ओवरऑल सारी चीजों का जो बैलेंस है उसको बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट बोलते हैं। सो BOT एक तरह से हिस्सा है बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट का। तो balance of trade is a part of balance of current account and therefore it is a narrow concept, ये उसका एक छोटा हिस्सा है। On the other hand, balance of current account includes in itself BOT. BOT तो खुद BOCA के अंदर समाया हुआ है, बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट के अंदर का ही पार्ट BOT है। तो इसका मतलब बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट एक ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है, बड़ा कॉन्सेप्ट है, जिसके अंदर बैलेंस ऑफ ट्रेड छोटा हिस्सा होगा। ठीक है, यहाँ तक हमारा जो करंट अकाउंट ऑफ BOP है ये हमने समझा। अब हम चलते हैं अपने दूसरे पार्ट पे balance of payment के, which is called a capital account. तो कैपिटल अकाउंट BOP क्या है और ये क्या करता है? कैपिटल अकाउंट भी balance of payment का ही एक अकाउंट है। इसके अंदर भी हम inflow ऑफ foreign exchange और outflow ऑफ foreign exchange को ही रिकॉर्ड करेंगे, जैसे हमने करंट अकाउंट में किया। बस फर्क ये हो जाएगा, करंट अकाउंट गुड्स और सर्विसेज से रिलेटेड होता है, कैपिटल अकाउंट एसेट्स और लाइबिलिटीज से रिलेटेड होता है। कैसे इसको पढ़ते हैं?
Capital account of BOP records all the transactions between residents of India and rest of the world which will cause change in ownership of assets. तो कैपिटल अकाउंट कैपिटल ट्रांजैक्शन से रिलेटेड है। अगर आप बच्चे अकाउंट्स के हो तो आपको रेवेन्यू आइटम्स और कैपिटल आइटम्स पता होंगी। रेवेन्यू आइटम्स होती हैं goods and services, income and profits, और जो कैपिटल आइटम्स होती हैं वो एसेट्स और लाइबिलिटीज होती हैं। तो कैपिटल अकाउंट के अंदर सिर्फ कौन सी ट्रांजैक्शंस आएंगी जो हमारी एसेट्स और लाइबिलिटीज से रिलेटेड है, और एसेट्स और लाइबिलिटीज के ओनरशिप के कारण हमारा inflow ऑफ foreign exchange और outflow of foreign exchange create हो रहा है, वो सारी ट्रांजैक्शंस कैपिटल अकाउंट के अंदर हम रिकॉर्ड करेंगे। All transactions which relate to purchase and sale of foreign assets, foreign liabilities during a year. अब एक एग्जाम्पल लो, हमारा कोई इंडिया का एक रेसिडेंट अमेरिका में जाकर, यहां से बाहर जाकर वहां पर कोई एक लैंड को परचेज कर लेता है। अब ये जो लैंड है this is an asset of America, ठीक है ना, क्योंकि ये जमीन अमेरिका के अंदर मौजूद है। लेकिन इस जमीन को खरीद किसने लिया, इसका मालिक कौन बन गया? पहले शायद इसका मालिक कोई अमेरिकन था, मान लो इसका पहले कोई मालिक मिस्टर जॉन था। अब मिस्टर जॉन से ये जमीन हमारे मिस्टर एक्स ने खरीद ली। अब जब मिस्टर एक्स ने ये जमीन खरीदी तो हुआ क्या होगा? हुआ ये होगा कि यहां से foreign exchange बाहर चली गई होगी, यानी कि इसके कारण outflow of foreign exchange हुआ होगा। और ये ट्रांजैक्शन ऐसी है जिस ट्रांजैक्शन में कोई सामान इन्वॉल्व नहीं है, गुड्स इन्वॉल्व नहीं है, कोई सर्विस इन्वॉल्व नहीं है, कोई यूनिलैटरल ट्रांजैक्शन इन्वॉल्व नहीं है, जो कि करंट अकाउंट का पार्ट था। तो मैं ऐसी ट्रांजैक्शन को करंट अकाउंट के अंदर नहीं लिख सकता, क्योंकि करंट अकाउंट में लिखने के लिए तीन चीजें अलाउड हैं। एक, वो गुड्स होने चाहिए, गुड्स मतलब विजिबल, जिसका आना जाना दिखे, जिसकी मूवमेंट हो सके देश के अंदर से और देश के बाहर। तो ये जो जमीन है, ये जमीन खुद थोड़ी चल के इंडिया में आ जाएगी, ये रहेगी तो वहीं पर फिजिकली प्रेजेंट, लेकिन इसके पीछे का जो मालिक है, इसके पीछे की जो ओनरशिप है वो बदल चुकी है, है ना। और ऐसी ओनरशिप जब बदलती है तो ये कैपिटल अकाउंट में लिखा जाता है, because this is not a good, this is not a service and this is not a unilateral transaction. तो ऐसी ट्रांजैक्शन को हम कहां लिखेंगे? कैपिटल अकाउंट BOP में। सेम होगा अगर बाहर का कोई बंदा इंडिया में जमीन या कोई एसेट परचेज कर ले। तो ये एक एग्जाम्पल के द्वारा मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है। फिर से इसको पढ़ते हैं।
All transactions which relate to either purchase or sale of foreign assets or foreign liabilities will be recorded in this capital account. This capital account shows inflows and outflows of capital. पैसे का लेन देन हो रहा है यहाँ पर, यहाँ पर गुड्स सर्विसेज का लेन देन नहीं है। It represents international flow of loans, investments which causes a change in countries' foreign assets and foreign liabilities. Example, capital account includes only such assets like land, building or plant and machinery which will remain within the country where they are, but the ownership of which changes on account of international sale and purchase. तो मैंने किसी बिजनेस का कोई प्लांट एंड मशीनरी जो अमेरिका में है वो खरीद लिया, उसका मालिक मैं बन गया, तो यहाँ से उसकी ओनरशिप हमारे पास आ गई, तो यहाँ से बाहर जाएगा foreign exchange जो होगा outflow. So this outflow is on account of a capital transaction. तो कैपिटल ट्रांजैक्शन सर मोटे तौर पर तो फिर ये हुई ना, कैपिटल ट्रांजैक्शन एसेट्स के लेन देन यानी कि एसेट्स की बाइंग और सेलिंग से जुड़ा हुआ है। और एसेट्स में क्या क्या आ गया, लैंड, बिल्डिंग यानी कि रियल एस्टेट और प्लांट एंड मशीनरी भी आ सकता है, और any other good which will not cause movement. ऐसी चीज जिसकी मूवमेंट नहीं हो सकती, ऐसी चीज जो जिस देश में स्थित है उसी में रहेगी, वो वहाँ से इंडिया नहीं आ सकती और इंडिया से अमेरिका नहीं जा सकती। तो ऐसी चीज की, ऐसे एसेट की ओनरशिप जब इंडियन बंदे के हाथ से अमेरिकन के पास चले जाए और अमेरिकन के हाथ से इंडिया के हाथ में आ जाए, ओनरशिप स्वैप हो जाए, ओनरशिप बदल जाए, तो इसको हम बोलते हैं फॉरेन एसेट्स और फॉरेन लाइबिलिटीज का मालिक चेंज हो गया, उसकी मालिकाना हक चेंज हो गया। और जब भी ऐसा होगा, ऐसी ट्रांजैक्शन को हम कैपिटल अकाउंट ऑफ BOP में लिखेंगे, चाहे वो inflow क्रिएट करे चाहे वो आउटफ्लो क्रिएट करे। मैंने एग्जांपल दिया ना, मैं बाहर जाके कोई लैंड खरीद लूँगा, उसका मालिक मैं बन जाऊँगा, तो हमारे देश की foreign exchange बाहर चली जाएगी, ठीक है। तो ये होगा purchase of foreign asset causing outflow of foreign exchange. और अगर बाहर का व्यक्ति इंडिया में आके कोई एसेट खरीद ले तो वहाँ से foreign exchange इंडिया में आएगी, लेकिन इंडिया का जो एसेट है उसका मालिक बन जाएगा कोई आउटसाइडर, फॉरेनर। तो दिस इज अगेन ओनरशिप में चेंज आ रहा है, लेकिन इसके द्वारा जो inflow outflow हो रहा है उसको रिकॉर्ड कहाँ कर रहे हैं हम, कैपिटल अकाउंट में। और क्यों कैपिटल में? क्योंकि करंट में रिकॉर्ड नहीं कर सकते। It is not a good, it is not a service, it is not a unilateral trans-, uh, transaction और ट्रांसफर, जो तीन चीजें करंट अकाउंट का पार्ट होती थी, ठीक है।
Capital account includes international sale of and purchase of monetary assets like stock, shares and bonds. अगर हम किसी कंपनी के, फॉर एग्जांपल अगर मैं बाहर रहता हूँ, अमेरिका रहता हूँ और मैं इंडिया की रिलायंस कंपनी के शेयर्स खरीद लेता हूँ या शेयर्स या स्टॉक्स बाय कर लेता हूँ या बॉन्ड्स बाय कर लेता हूँ, तो मेरे पास इस कंपनी के, इंडियन कंपनी, इंडियन एसेट के ओनरशिप आ जाती है। तो वहाँ से जो पैसे इंडिया में ट्रांसफर होंगे वो inflow होंगे और वो inflow कैपिटल अकाउंट में रिकॉर्ड किए जाएँगे। तो मोटे तौर पर हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि एक इसके अंदर रियल एस्टेट, लैंड, बिल्डिंग वगैरह आ जाएगी और दूसरा इसके अंदर monetary assets which means shares, stocks और बॉन्ड्स भी आ जाएँगे। तो उसकी भी खरीद बेच से जो भी पैसा इंडिया में आए या इंडिया से बाहर जाए वो कैपिटल अकाउंट ऑफ BOP में रिकॉर्ड होगा। ठीक है, अब जैसे हमने करंट अकाउंट BOP का inflow outflow का एक बैलेंस निकाला है ना, total inflow minus total outflow एक बैलेंस निकला, वैसे ही कैपिटल अकाउंट का भी एक बैलेंस निकलेगा। अब कैपिटल अकाउंट में भी हम क्या करेंगे, कैपिटल अकाउंट के अंदर भी हम इनफ्लोज में से आउटफ्लोज माइनस करेंगे। ठीक है, और इनफ्लोज और आउटफ्लोज को माइनस करके या तो एक वैल्यू पॉजिटिव आएगी या एक वैल्यू नेगेटिव आएगी या जीरो आ जाएगी। अगर तो जीरो आ गई, इसका मतलब क्या है, कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शंस नलीफाई हो गई। जितना बाहर से foreign exchange आया और जितना यहाँ से foreign exchange गया कैपिटल अकाउंट से रिलेटेड, उसने बैलेंस आउट कर दिया। अगर ये पॉजिटिव आ जाए, इसका मतलब बाहर से जो inflow आया है वो ज़्यादा है और यहाँ से जो outflow गया है वो कम है, अगेन दैट इज गुड। और अगर बाहर से inflow कम आया और यहाँ से outflow ज़्यादा चला गया तो that will cause a negative और deficit in current account. तो positive balance indicates inward flow is greater than outflow flow and negative balance indicates the opposite. यहां तक ओके हो गया। अब सर कैपिटल अकाउंट BOP के अंदर कौन-कौन सी मोटे तौर पर चीजें आती हैं, इसको डिटेल में समझाओ। तो इसके अंदर मोटे तौर पर तीन पार्ट्स हैं। एक foreign investment, दूसरा borrowings from abroad और तीसरा अदर आइटम्स। इसको ऐसे याद रखना, तीन थी करंट अकाउंट में, तीन ही हैं कैपिटल अकाउंट में। अब कैपिटल अकाउंट में सबसे पहली जो पार्ट है वो है foreign investment. Foreign investment दो तरीके से देश के अंदर आती हैं। एक foreign direct investment, foreign direct investment इसको बोलते हैं foreign direct investment FDI।
ठीक है ना। अब एफडीआई क्या होती है? अगर मान लो मैं कोई बिजनेस यहाँ पर लगाना चाहता हूँ और मैं बाहर बाहर के देश को बिलोंग करता हूँ, तो मैं बाहर से पैसे भेजूंगा और यहाँ पर बिजनेस सेटअप करूंगा। तो फर्स्ट टाइम जब आप बाहर से कोई बिजनेस को इंडिया में सेटअप करते हो, उसको बोलते हैं आप फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, आप नया बिजनेस यहाँ पर, नया धंधा यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हो, उसके लिए बाहर से पैसा जब आता है उसको एफडीआई बोलते हैं। फिर होता है portfolio investment by FII. FII होते हैं फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स। अब ये जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं, बाहर जिनके पास बहुत पैसा होता है, बाहर के जैसे बाकले हो गया या बड़े बड़े बैंक्स इंस्टीट्यूशंस हो गए, वो लोग इंडियन स्टॉक एक्सचेंज के अंदर शेयर्स की खरीद बेच भी करते हैं। तो जो बाहर के लोग इंडियन स्टॉक मार्केट में पैसा इन्वेस्ट करते हैं उसको पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट्स बोलते हैं। चाहे एफडीआई हो चाहे पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट हो, देश में पैसा आएगा, ठीक है। जैसे कि एफडीआई का एग्जाम्पल, एमजी एक कंपनी है, एमजी मोटर्स गाड़ियां बनाती है, तो उसने अपना प्लांट इंडिया में लगाया। या फिर फोर्ड, फोर्ड ऑटोमोटिव, उसने भी इंडिया के अंदर अपना एक प्लांट लगाया। तो ये बाहर से आए, इंडिया में बिजनेस सेटअप किया, तो इसका मतलब बाहर से पैसा इंडिया में लेके आए, इसको बोलते हैं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। एक और एग्जाम्पल, बाहर का एक बैंक है, मान लो बैंक ऑफ अमेरिका। अब बैंक ऑफ अमेरिका ने क्या किया, इंडिया के अंदर Indian stock exchange NSE BSE के ऊपर रिलायंस कंपनी के शेयर खरीद लिए, या रिलायंस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट कर दी, उसके शेयर्स स्टॉक एक्सचेंज से खरीदे, तो इसको बोलते हैं पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। ये डायरेक्टली पैसा बिजनेस के अंदर नहीं लग रहा है, ये सेकंड मार्केट के अंदर ट्रेड हो रहा है, तो इसको पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। अब चाहे एफडीआई हो, चाहे पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट बाय एफआईआई हो, इंडिया में पैसा अगर आ रहा है तो inflow हो रहा है। अगर अगर यही कंपनियां जैसे कि एमजी, फोर्ड, यही कंपनियां अपना धंधा बंद करके बाहर चले जाएं तो ये पैसा यहां से विड्रॉ कर लेंगी, तो फिर इसको बोलते हैं आउटफ्लो ऑफ फॉरेन इन्वेस्टमेंट। तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट जितना देश के अंदर आएगा उतना इन्वेस्टमेंट आएगा, तो inflow बढ़ेगा foreign exchange का, और अगर फॉरेन इन्वेस्टमेंट विड्रॉ हो जाए तो ये पैसा बाहर चला भी जाएगा, ठीक है। तो इसका inflow outflow आपको समझ आता है। फिर हमारे देश में कई बार हमारी कोई बाहर, हमारी कोई बड़ी कंपनी या फिर सरकार बोरोइंग्स कर ले बाहर से, हम बाहर से अगर पैसा बोरो कर ले, लोन ले लें, तो वो बोरोइंग्स से हमारे पास inflow होगा, यानी कि borrowings टेकन फ्रॉम abroad से हमारे को inflow होगा। और बोरोइंग्स गिवन टू abroad, अगर हम बाहर लेंड कर दें किसी को तो फिर उससे outflow होगा। और उल्टा भी होगा, अगर बोरोइंग्स ली हैं तो inflow, और अगर बोरोइंग्स चुका दी, रीपे कर दी, तो भी outflow. अब ये जो बोरोइंग्स होती हैं ये दो प्रकार की हैं, एक्सटर्नल असिस्टेंस और ईसीबी।
कमर्शियल बोरोइंग्स। अब एक्सटर्नल असिस्टेंस का मतलब क्या है, जो मदद के रूप में हमने लोन बाहर से लिया है, सस्ते ब्याज दर पे हमारे को मिलता है। एक एग्जाम्पल, जैसे कि इंडिया के अंदर जब जापान हमारे को बुलेट ट्रेन बना के दे रहा है, अब बुलेट ट्रेन की टेक्नोलॉजी भी वो हमको दे रहा है, बना के भी दे रहा है, और उसको बनाने के लिए हमारे को सस्ते दरों पे, सस्ते रेट पे हमारे को उसने लोन भी दिया है, उसको हम एक्सटर्नल असिस्टेंस बोलते हैं। ठीक है, एक्सटर्नल असिस्टेंस का मतलब सस्ते रेट पे इजी टर्म्स के ऊपर उन्होंने हमारे को लोन दिया। External commercial borrowings, these are commercial borrowings, इसका मतलब ये borrowings market rate of interest के ऊपर होंगी। अब मान लो टाटा की किसी कंपनी को या रिलायंस को बाहर से लोन लेना है, तो बाहर से उन्होंने जो लोन लिया उसको हम एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स बोलते हैं। वो बाहर किसी बैंक से अगर लोन लेते हैं तो ठीक है, चाहे एक्सटर्नल असिस्टेंस हो चाहे कमर्शियल बोरोइंग्स हो, है तो बोरोइंग्स, बाहर से पैसा आएगा और जब हम इसको चुकाएंगे, रीपेमेंट्स करेंगे, तो यहाँ से पैसा आउटफ्लो भी हो जाएगा। ठीक है, थर्ड पार्ट में आता है हमारे पास एनआरआई डिपॉजिट्स, नॉन रेजिडेंट्स के डिपॉजिट्स जो हमारे पास आएंगे तो इनफ्लो, वापस जाएंगे तो आउटफ्लो। फिर बैंकिंग कैपिटल के अंदर जो डिपॉजिट है फॉरेन बैंक्स का, जैसे फॉरेन बैंक्स ने इंडिया के अंदर बैंकिंग सिस्टम में पैसा लगा रखा है, इंडियन बैंक्स ने वो पैसा वहां लगा रखा है, तो उसका एक नेट बैलेंस निकलता है जिसको हम बैंकिंग कैपिटल बोलते हैं। तो ये बैंकिंग कैपिटल भी हमारे कैपिटल अकाउंट BOP का पार्ट है। और लास्ट इसके अंदर आता है short term trade credit. Short term trade credit मतलब दो ट्रेडिंग पार्टनर्स के बीच में जो उन्होंने एक दूसरे को जो ट्रेड क्रेडिट दिया हुआ है उसको हम कैपिटल अकाउंट BOP का पार्ट बनाते हैं। तो मोटे तौर पर कैपिटल अकाउंट BOP के अंदर तीन चीजें आ गई। एक foreign investment जो दो तरह से आएंगी, एफडीआई या पीआई बाय एफआईआई। दूसरा बोरोइंग्स जो दो तरह से होंगी, एक्सटर्नल असिस्टेंस और ईसीबी। और इस तीसरे के अंदर आएंगे एनआरआई डिपॉजिट्स, बैंकिंग कैपिटल और शॉर्ट टर्म ट्रेड क्रेडिट। इन सभी को आपने जब प्लस किया तो inflow और माइनस किया आउटफ्लोज को, ठीक है, तो आपके पास एक कैपिटल अकाउंट का भी ओवरऑल बैलेंस आ जाएगा। तो अभी तक देखो क्या आ गया, आपने करंट अकाउंट बनाया, उसमें इनफ्लोज लिखे माइनस आउटफ्लोज, आपके पास या तो पॉजिटिव बैलेंस आ गया या आपके पास नेगेटिव बैलेंस आ गया। पॉजिटिव मतलब सरप्लस करंट अकाउंट का और नेगेटिव मतलब डेफिसिट करंट अकाउंट का। सेम काम आपने किया कैपिटल अकाउंट BOP के अंदर। कैपिटल अकाउंट में भी जो पैसा इंडिया में inflow हुआ उसमें से माइनस कर दिया जो पैसा इंडिया से बाहर आउटफ्लो हुआ, और इसका भी आपने एक बैलेंस निकाला। बैलेंस या तो पॉजिटिव आएगा या बैलेंस नेगेटिव आएगा। पॉजिटिव का मतलब सरप्लस है कैपिटल अकाउंट में, नेगेटिव का मतलब डेफिसिट है कैपिटल अकाउंट के अंदर।
अब अगर हम दोनों के बैलेंस जो आए हैं उनको जोड़ दें, करंट अकाउंट BOP के बैलेंस को कैपिटल अकाउंट BOP के बैलेंस के साथ अगर हम मर्ज कर दें, जोड़ दें, तो हमारे पास आ जाएगा हमारे BOP का ओवरऑल बैलेंस। तो ओवरऑल बैलेंस क्या है? ओवरऑल बैलेंस ऑफ BOP क्या है? करंट अकाउंट का बैलेंस प्लस जो कैपिटल अकाउंट का बैलेंस आया और plus minus error and omission. Error और ओमिशन क्या होता है कि ये जो ट्रांजैक्शन है ना, ये ट्रांजैक्शन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अब ये बहुत सारी ट्रांजैक्शन को जब आप प्लस माइनस करते हो तो कहीं ना कहीं एरर और ओमिशन होने के चांसेस होते हैं। तो ये एरर एंड ओमिशन एक तरह की एडजस्टमेंट है जो इस बैलेंस के अंदर की जाती है। फिर बोलता है ये जो ओवरऑल बैलेंस है ना, this overall balance is finally reflected in the official reserves of the central bank as RBI is the custodian of foreign currency और foreign exchange in the country. If overall balance is positive, it causes increase in the reserves of RBI. If it is negative, it causes decrease in the reserves of RBI. इसको समझो। अब जब हमने मान लो यहाँ पर करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट के BOP के बैलेंसेस को जोड़ा है ना, एक एग्जांपल, करंट अकाउंट में माइनस टू हंड्रेड आ रहा था और कैपिटल अकाउंट के अंदर 250 पॉजिटिव आ रहा था। तो जब हमने माइनस टू हंड्रेड यानी कि डेफिसिट ऑफ करंट अकाउंट को कैपिटल अकाउंट के साथ जोड़ दिया तो हमारे पास एक ओवरऑल बैलेंस आया विच इज 50 पॉजिटिव, फिफ्टी डॉलर्स पॉजिटिव। अब ये जो फिफ्टी डॉलर्स पॉजिटिव है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि पूरे साल भर में हमारे इंडिया देश के अंदर रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से फिफ्टी डॉलर्स इन हुए नेट। ये क्या है? नेट inflow या पॉजिटिव बैलेंस है ना, या सरप्लस। अब ये जो सरप्लस है ये अल्टीमेटली सरप्लस किसके पास जाएगा? ये अल्टीमेटली जाएगा आरबीआई के डब्बे के अंदर। तो जो आरबीआई है वो हमारे सारे foreign exchange का कस्टोडियन है, माने सारी जो foreign exchange देश के अंदर घूम रही है उसकी कस्टडी किसके पास होती है? आरबीआई के पास। तो आरबीआई क्या करता है? आरबीआई कहता है पूरे साल भर में देश में जो भी एक्स्ट्रा आया फिफ्टी डॉलर्स वो आरबीआई अपने पास अपनी तिजोरी में ऐड कर लेता है। तो इसके पास एक foreign exchange रिजर्व है, उस रिजर्व में ये पैसे ऐड करके दिखा देगा, यानी कि surplus will get transferred to official reserve of RBI. अगर सरप्लस आएगा तो वो कहां पर ट्रांसफर, कहां पर जुड़ जाएगा? जो आरबीआई की तिजोरी है, जो आरबीआई के पास फॉरेन रिजर्व है, उसके अंदर ऐड ऑन हो जाएगा। और सर अगर ये नेगेटिव आ जाता, उल्टा लेके चलो, अगर ये पॉजिटिव, ये होता 200 और ये होता 150, तो ओवरऑल आंसर आता माइनस फिफ्टी का। माइनस फिफ्टी का मतलब क्या हो गया? Overall deficit, overall negative balance. Overall negative balance का मतलब यहाँ से देश में से पचास डॉलर बाहर चले गए। तो बाहर कहाँ से चले गए? कहीं से तो गए होंगे। सो अल्टीमेटली उसका जो इफेक्ट पड़ता है वो पड़ता है फॉरेन रिजर्व ऑफ आरबीआई में। इसका मतलब यहाँ से बाहर गए तो वो यहाँ से माइनस कर दिए जाएंगे। ठीक है, अगर ओवरऑल बैलेंस पॉजिटिव है तो आरबीआई की ऑफिशियल रिजर्व्स में जुड़ जाएंगे, ऐड ऑन हो जाएंगे और आरबीआई बोलेगा हमारी रिजर्व्स ऑफ फॉरेन currency बढ़ गई है देश में। अगर हमारे यहाँ से पैसा चला जाएगा, यानी कि ओवरऑल बैलेंस अगर नेगेटिव आएगा, तो इसका मतलब आरबीआई बोलेगा हमारी रिजर्व्स कम हो गई है, क्योंकि रिजर्व में से ही जाएगा और रिजर्व में ही आएगा। और अगर ये चीज़ दोनों आपस में काउंटर हो जाती, जैसे कि करंट अकाउंट में माइनस टू हंड्रेड होता और कैपिटल अकाउंट में प्लस टू हंड्रेड होता, तो ओवरऑल बैलेंस जीरो हो जाता। ओवरऑल बैलेंस जीरो होने का मतलब है ना रिजर्व में पैसा कुछ ऐड होगा, ना ही ऑफिशियल रिजर्व ऑफ आरबीआई से पैसा कुछ निकलेगा, क्योंकि अपना जो, जो ये balance of payment account है ये ओवरऑल मैच हो गया है, टैली हो गया है, इसमें ना सरप्लस है ना डेफिसिट है। ठीक है, और आगे चलते हैं। एक एग्जाम्पल के द्वारा मैं आपको balance of payment स्टेटमेंट समझाता हूं, यानी कि balance of payment account समझाता हूं। अब इसको देखो, balance of payment कैसे बनता है। सबसे पहले लिखा जाता है एक्सपोर्ट, यानी कि एक्सपोर्ट मींस एक्सपोर्ट से inflow कितना हुआ। यहाँ पे वैल्यूज लिखी हैं, 250 का inflow हुआ। फिर इंपोर्ट होता है आउटफ्लो, तो ये पैसा बाहर चला गया। एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स और इंपोर्ट ऑफ गुड्स को जब आप माइनस करते हो तो आपके पास आता है बैलेंस ऑफ ट्रेड। तो ये है BOT, balance of trade. ठीक है, negative balance of trade negative मतलब BOT में डेफिशिएंसी है या उसके अंदर डेफिसिट है। उसके बाद इनविजिबल आइटम्स आती हैं। इनविजिबल आइटम्स के अंदर नॉन फैक्टर, फैक्टर इनकम और करंट ट्रांसफर्स। तो नॉन फैक्टर, फैक्टर और करंट ट्रांसफर को जब आप जोड़ोगे तो आपके पास नेट में ये पॉजिटिव आ रहा है। तो देखो, जब हम करंट अकाउंट BOP बनाते हैं, ये पहले तो करंट अकाउंट BOP है, ये विजिबल ट्रेड और ये सारी तीनों इनविजिबल आइटम्स। और जब हम इस विजिबल ट्रेड का बैलेंस यानी कि BOT को इसके साथ जोड़ देंगे तो हमारे पास करंट अकाउंट का बैलेंस आ जाएगा, हमारे पास करंट अकाउंट का बैलेंस आ जाएगा। ठीक है, करंट अकाउंट खत्म हो गया। अब आते हैं हम अपने कैपिटल अकाउंट के अंदर। अब ये देखो कैपिटल अकाउंट के अंदर क्या आ गया, बोरोइंग्स। ये दोनों क्या है, पहले बोरोइंग्स।
borrowings, investment और अदर्स। borrowings के अंदर एक्सटर्नल असिस्टेंस और कमर्शियल borrowings, तो इन दोनों को जोड़ा तो टोटल borrowings आ गई, और यानी कि ये दोनों inflow है, पैसा आया है, पॉजिटिव है। उसके बाद शॉर्ट टर्म डेट यानी कि short term trade credit, banking capital, उसके अंदर एनआरआई का डिपॉजिट, ठीक है। तो ये जो तीन चीजें हो गई, ये क्या हो गई हमारी C part, borrowings, investment, other. Other में तीन चीजें थी, NRI deposit, banking capital, short term trade credit. तो ये तीनों को जोड़ा हमने तो हमारे पास अदर आइटम्स आ गई। उसके बाद आती है इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट दो प्रकार की, एक एफडीआई और एक पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट बाय एफआईआईज। तो जब हम एफडीआई और पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट को जोड़ेंगे तो हमारे पास फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स नेट आ गई, ऐसे ही बोरोइंग्स हमारे पास ये दोनों नेट आ गई, और हमारे पास ये जो तीन चीज़ें हैं ये भी आ गई। तो, तो जब अब हम इन तीनों को, इन सभी को जोड़ देंगे तो हमारे पास कैपिटल अकाउंट का नेट बैलेंस आ जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारे पास कैपिटल अकाउंट का नेट बैलेंस आ गया। तो करंट अकाउंट बनाया, कैपिटल अकाउंट बनाया। अब देखो करंट अकाउंट का बैलेंस कितना आ रहा था हमारे पास, माइनस फोर्टी फाइव पॉइंट नाइन, और कैपिटल अकाउंट का नेट बैलेंस कितना आ रहा है, सिक्सटी टू पॉजिटिव। तो करंट अकाउंट में डेफिसिट है, कैपिटल अकाउंट में सरप्लस है, ये दोनों आपस में सेट ऑफ हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, तो हमारे पास ओवरऑल बैलेंस आ जाएगा। अब ओवरऑल बैलेंस निकालने के साथ साथ हमारे को एरर एंड ओमिशंस को भी ऐड करना पड़ता है। तो जब हम इसमें माइनस थ्री का एरर एंड ओमिशन लगाएंगे तो हमारे पास आ जाएगा थर्टीन पॉइंट वन पॉजिटिव, क्योंकि कैपिटल अकाउंट पॉजिटिव है ना, तो ये हमारे पास आ जाएगा balance of payment का overall balance, balance of payment का ओवरऑल बैलेंस। ये ओवरऑल बैलेंस क्या है? ये है सरप्लस इन BOP. ये सरप्लस इन BOP है, यानी कि ओवरऑल बैलेंस सरप्लस में आया है थर्टीन पॉइंट वन। जब सरप्लस आता है तो ये सारा पैसा किसको ट्रांसफर कर दिया जाता है? ये कर दिया जाता है आरबीआई की रिजर्व में। तो ये सारा पैसा आरबीआई की रिजर्व में डाल दिया जाएगा और BOP को जीरो कर दिया जाता है एंड में। इसको बोलते हैं बैलेंसिंग ऑफ BOP. तो जब ये पॉजिटिव आया थर्टीन पॉइंट वन, उसको हमने आरबीआई के पास ट्रांसफर कर दिया, ट्रांसफर टू रिजर्व। तो यहां पर लिख दिया ट्रांसफर टू रिजर्व, यानी कि रिजर्व हो गई इंक्रीज। अगर ये नेगेटिव होता तो हम लिखते ट्रांसफर फ्रॉम रिजर्व, तो यानी कि रिजर्व से हम ले लेते और फिर इसको भी बैलेंस कर देते जीरो। अल्टीमेटली जो आपका balance of payment account है वो होगा तो बैलेंस ही, वो होगा तो जीरो ही हमेशा। सरप्लस होगा तो आरबीआई को ट्रांसफर हो जाएगा, उसकी रिजर्व बढ़ जाएंगी।
डेफिसिट में होगा तो आरबीआई की रिजर्व से ले लिया जाएगा, उसकी रिजर्व घट जाएंगी। और अगर ये पहले से ही जीरो हो जाए तो फिर कोई मूवमेंट नहीं होगी ऑफिशियल रिजर्व के साथ, ना ट्रांसफर टू होगा ना ट्रांसफर फ्रॉम होगा। ठीक है, तो आई होप आपको यहाँ पर BOP का कॉन्सेप्ट समझ आया होगा। इसके बाद हमारे पास एक और चीज है समझने वाली, वो है equilibrium and disequilibrium in BOP। Equilibrium मतलब BOP का इक्विलिब्रियम तब आता है जब BOP अपने आप जीरो हो जाता है। BOP दो चीजों से बना ना, करंट अकाउंट, कैपिटल अकाउंट। तो अगर बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट में बैलेंस ऑफ कैपिटल अकाउंट हम जोड़ें और वो जीरो बन जाए तो हम ये बोलेंगे कि BOP अपने आप ही सेटल हो गया, BOP अपने आप ही मैच हो गया, BOP अपने आप ही इक्विलिब्रियम में आ गया। इसका मतलब BOP का जब बैलेंस जीरो आ जाए तो BOP इक्विलिब्रियम में होता है। एंड जब BOP इक्विलिब्रियम में होता है then there is no movement from the official reserves of central bank. ना ही आरबीआई के रिजर्व में पैसे बढ़ेंगे, ना ही आरबीआई की रिजर्व में पैसे घटेंगे। क्यों? क्योंकि BOP तो पहले से ही मैच हो गया है, बैलेंस हो गया है। एक एग्जांपल देता हूं, मान लो balance of current account minus fifty है और balance of capital account plus का फिफ्टी है, तो ये दोनों आपस में ऐड करके जीरो हो गए हैं, है ना। तो inflow outflow दोनों अकाउंट्स का जोड़ के ये जीरो हो गया है, इसका मतलब BOP अपने आप इक्विलिब्रियम में आ गया है। तो फिर डिसइक्विलिब्रियम क्या होता है? डिसइक्विलिब्रियम होता है जब BOP अपने आप जीरो नहीं होएगा। जब BOP अपने आप जीरो नहीं हो रहा है, या तो BOP के अंदर सरप्लस है या BOP के अंदर डेफिसिट है, तो इसका मतलब BOP डिसइक्विलिब्रियम में है। ये ऊपर एग्जाम्पल लिया था ना हमने, यहां पर जो हमारा BOP था इसका बैलेंस सरप्लस में आया था, ये देखो इसका बैलेंस सरप्लस में आया था। तो क्या balance of payment अपने आप जीरो था? नहीं था। इसका मतलब ये जो BOP है ये डिसइक्विलिब्रियम में है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर सरप्लस पड़ा था, और जब सरप्लस था, ये सारा सरप्लस उठा के हमने कहां ट्रांसफर कर दिया था? आरबीआई की रिजर्व में, official reserve of foreign exchange के अंदर। ठीक है, अगर ये नेगेटिव होता, डेफिसिट होता, तब हम क्या बोलते? तब भी हम ये बोलते कि जो BOP है वो डिसइक्विलिब्रियम में है। डिसइक्विलिब्रियम में नेगेटिव अगर होगा, डेफिसिट में होगा, तो जो भी डिफरेंस आएगा वो हम ऑफिशियल रिजर्व से पैसा आरबीआई से ले लेंगे, यानी कि ऑफिशियल रिजर्व उसकी कम हो जाएगी। तो जब भी BOP अपने आप जीरो नहीं हो, या तो सरप्लस दिखाना शुरू करे या डेफिसिट दिखाना शुरू करे, तो हम बोलेंगे कि BOP डिसइक्विलिब्रियम में है। तो BOP का सरप्लस या BOP का डेफिसिट जब आएगा तो BOP डिसइक्विलिब्रियम में होगा। सरप्लस तब आता है जब inflow ज़्यादा outflow से, और डेफिसिट तब आता है जब outflow ज़्यादा inflow से। ठीक है।
देन वेरी इंपॉर्टेंट जो आपको चीज़ अब समझनी है वो है autonomous and accommodating items of BOP. जो BOP है उसके अंदर कुछ ऑटोनॉमस ट्रांजैक्शंस या ऑटोनॉमस आइटम्स होती हैं और कुछ अकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शन और अकोमोडेटिंग आइटम्स होती हैं। समझते हैं इसको। Autonomous item refers to international transactions that take place due to some economic motives like earning profit or income. They have nothing to do with foreign exchange payments. कहता है ऑटोनॉमस आइटम्स वो होती हैं जो देश के नागरिक किसी और देश के साथ करते हैं और ये सारी की सारी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस होती हैं, इनको करने का मकसद उनका प्रॉफिट या कोई बेनिफिट कमाना होता है। यानी कि मैं जब कोई सामान बाहर से खरीदूँगा तो वो एक ऑटोनॉमस आइटम है, ऑटोनॉमस ट्रांजैक्शन है। मैं यहाँ से किसी को बाहर सर्विस दूँगा जिसमें डॉलर का लेन देन होगा, वो एक ऑटोनॉमस ट्रांजैक्शन है, इंटरनेशनल इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन है जो हमारे देश के नागरिक दूसरों के साथ कर रहे हैं। ऐसा करते वो क्यों है? क्यों उनका इकोनॉमिक मोटिव होगा, कोई पैसा कमाने के लिए कर रहा है, कोई प्रॉफिट जनरेट करने के लिए कर रहा है, कोई बिजनेस के लिए कर रहा है, ठीक है। और ऐसी आइटम्स करने के लिए मेरे को किसी से पूछना नहीं पड़ेगा कि मैं क्या ये ट्रांजैक्शन कर लूँ, क्या मैं ये आइटम ले लूँ या बेच दूँ। ऐसा करने के लिए मैं आरबीआई से कोई अनुमति नहीं लूँगा। इसको बोलते हैं ऑटोनॉमस आइटम्स। अब ये जो ऑटोनॉमस आइटम होती है ना, यानी कि ये साल भर में जितनी भी ट्रांजैक्शंस होती जा रही हैं, होती जा रही हैं, inflow outflow होता जा रहा है, इन ट्रांजैक्शन के कारण ही जो BOP है वो या तो सरप्लस दिखाने लग जाता है या वो डेफिसिट दिखाता है। These transactions are independent of the country's balance of payment, irrespective whether BOP is in deficit or in surplus. हम ये ट्रांजैक्शन करते रहते हैं। हम जब भी कोई चीज़ इंपोर्ट करते हैं या एक्सपोर्ट करते हैं, हम ये नहीं देखते कि आरबीआई की रिजर्व में क्या इसका असर पड़ेगा। हम तो ये ट्रांजैक्शन अपने मोटिव से कर रहे हैं, अपने पर्पस के लिए कर रहे हैं। हम ये नहीं देखते कि हमारी इस ट्रांजैक्शन से आरबीआई की रिजर्व बढ़ेंगी कि आरबीआई की रिजर्व घट जाएँगी। जो मर्जी फर्क पड़े आरबीआई की रिजर्व के ऊपर, हम as a resident of a country हम ये ट्रांजैक्शंस फ्रीली कर रहे हैं, बिना किसी चीज को देख के कर रहे होंगे, ठीक है। These items are called above the line items. BOP के दो पार्ट बना दिए जाते हैं, एक अबव द लाइन आइटम और एक below the line item. Above the line item को ही हम ऑटोनॉमस आइटम्स या ऑटोनॉमस ट्रांजैक्शंस बोलते हैं। These autonomous transactions are those which make deficit और सरप्लस इन BOP. अब ये जो ऑटोनॉमस ट्रांजैक्शन हमारे लोग कर रहे हैं देश के ना, बाहर के देशों के साथ, इसी लेन देन के कारण, इसी inflow outflow के कारण हमारा जो BOP है कभी सरप्लस में आ जाता है, कभी ये डेफिसिट में आ जाता है।
BOP deficit में तब आता है जब बाहर से ऑटोनॉमस रिसीट जो आ रही हैं देश के अंदर वो कम हैं जो यहाँ से ऑटोनॉमस पेमेंट्स जा रही हैं उनसे, और उल्टा होगा BOP जब सरप्लस में होगा। ठीक है, in other words the deficit और surplus in BOP occurs due to the result of autonomous transactions और ऑटोनॉमस आइटम्स। ये जो ऑटोनॉमस आइटम्स हैं ये वो आइटम्स हैं जो हम अपनी मर्जी से साल भर में लेन देन करते जा रहे हैं। ये जो लेन देन कर रहे हैं inflow outflow, इसी का तो असर हमारे BOP में रिफ्लेक्ट होता है, इसी का नेट रिजल्ट हमारा BOP शो करता है। इसी के कारण या तो BOP deficit में आ जाता है या BOP surplus में आ जाता है। यानी कि अगर हम वापस चलें अपने एग्जाम्पल पर, तो ये जो BOP का नेट रिजल्ट आया है यहाँ पर 13.1, यानी कि जो सरप्लस आया था 13.1 यहाँ पर, ये BOP का जो सरप्लस है ये आने का कारण है कि ये जितनी भी ट्रांजैक्शंस यहाँ पर की गई हैं, ये जितनी भी ट्रांजैक्शंस यहाँ पर की गई हैं ये सारी ऑटोनॉमस नेचर की हैं। जितनी भी ट्रांजैक्शन BOP के डेफिसिट या BOP के सरप्लस को अफेक्ट करती हैं, BOP का सरप्लस जिससे आता है, BOP का ओवरऑल बैलेंस डेफिसिट में जिससे आता है, ये सारी ट्रांजैक्शंस हमारी क्या होंगी, ऑटोनॉमस आइटम्स, और इसको हम अबव द लाइन बोलते हैं। ये जो ओवरऑल बैलेंस है ना, इससे ऊपर की जितनी भी ट्रांजैक्शंस हो रही हैं ये सारी ऑटोनॉमस हैं, तभी इसको अबव द लाइन बोलते हैं, अबव द लाइन आइटम्स। ठीक है, बिलो द लाइन आइटम्स क्या होती हैं? बिलो द लाइन आइटम्स होती हैं जो अकोमोडेटिंग आइटम्स होती हैं। बिलो द लाइन आइटम्स जो होती हैं वो accommodating items of balance of payment होती हैं। सर ये अकोमोडेटिंग आइटम्स क्या होती हैं? अकोमोडेटिंग आइटम्स वो होती हैं, वो ट्रांजैक्शन या वो आइटम या वो एक्शन जो आरबीआई लेगा इस ओवरऑल बैलेंस को जीरो करने के लिए। ठीक है ना, देखो जब हमारा ओवरऑल बैलेंस प्लस फिफ्टी आया, यानी कि हमारा BOP surplus शो कर रहा है, ये सरप्लस कौन ले जाएगा उठा के, कौन इसको अपनी रिजर्व में डालेगा? ये डालता है आरबीआई। तो आरबीआई क्या करता है, आरबीआई एक आइटम लिखता है यहां पर, minus transfer to official reserves minus fifty, और जैसे ही वो प्लस फिफ्टी को ट्रांसफर करता है अपनी रिजर्व में माइनस फिफ्टी लिख के, तो ये जो बैलेंस ऑफ BOP होता है ये शून्य हो जाता है, ये नील हो जाता है, ये बैल, ये जो BOP है ये सेटल हो जाती है। अब ये जो काम हुआ, ये जो ट्रांसफर हुई ट्रांजैक्शन या आइटम, इसको बोलते हैं अकोमोडेटिंग आइटम। अगर ये सरप्लस आने के बाद हो रही है तो ट्रांसफर टू रिजर्व है, और अगर ये नेगेटिव होती तो फिर आरबीआई अपनी रिजर्व में से पैसा निकाल के इसको जीरो करता। तो बेसिकली वो ट्रांजैक्शन या वो आइटम जो RBI central bank of the country करेगा टू करेक्ट द BOP का डिसइक्विलिब्रियम, ठीक है ना, टू करेक्ट द BOP का डिसइक्विलिब्रियम और रिस्टोरिंग द BOP's इक्विलिब्रियम। BOP का इक्विलिब्रियम क्या था? जब BOP का ओवरऑल बैलेंस अपने आप जीरो आ जाता है तो हम बोलते थे BOP इक्विलिब्रियम में है, और जब भी सरप्लस या डेफिसिट आता था तो हम बोलते थे BOP डिसइक्विलिब्रियम में है। तो जब भी डिसइक्विलिब्रियम को इक्विलिब्रियम में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए एक ट्रांजैक्शन करनी पड़ती है, एक ट्रांसफर एंट्री करनी पड़ती है। उस ट्रांसफर एंट्री, उस ट्रांजैक्शन को कौन करता है? आरबीआई करता है। और ऐसा कैसे करा जाता है? सरप्लस को रिजर्व में ट्रांसफर करने की एंट्री और डेफिसिट को रिजर्व से पूरा करने की एंट्री। एक बार फिर से, सरप्लस को रिजर्व में ट्रांसफर करता है आरबीआई और डेफिसिट को रिजर्व से पूरा करता है आरबीआई। ये जो दो ट्रांजैक्शन है इसको हम accommodating transaction undertaken by the central bank of the country बोलते हैं। These transactions take place to cover the deficit or surplus in the autonomous transaction. Accommodating transaction तभी करनी पड़ती है आरबीआई को जब ऑटोनॉमस ट्रांजैक्शन से डेफिसिट या सरप्लस आया है। अगर ऑटोनॉमस से जीरो हो गया ना ओवरऑल balance of payment, अगर balance of payment पहले से इक्विलिब्रियम में है, जीरो है, फिर अकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शंस नहीं करनी पड़ेंगी आरबीआई को। ये सरप्लस और डेफिसिट को एडजस्ट करने के लिए ही आरबीआई ट्रांजैक्शन जो करता है उसको अकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शन बोलते हैं, और वो बिलो द लाइन आइटम होती है। Autonomous above the line, accommodating below the line. अब एक बात जो इंपॉर्टेंट आपको यहां जानना है वो ये है, ऑटोनॉमस ट्रांजैक्शन से तो सामान का इंपोर्ट, सामान का एक्सपोर्ट, सर्विसेज का लेना, सर्विसेज का देना, है ना, लोन बाहर से आना, बोरोइंग्स आना, एफडीआई आना, एक्सटर्नल असिस्टेंस लेना, ये सारी जो कैपिटल अकाउंट, करंट अकाउंट के अंदर ट्रांजैक्शंस हो रही हैं ना पूरे देश भर में, पूरे एक साल में, वो ऑटोनॉमस है। लेकिन अकोमोडेटिंग जो आइटम है ना, इसमें किसी भी प्रकार की कोई लेन देन नहीं है, किसी भी प्रकार का कोई गुड्स एंड सर्विसेज का आना जाना नहीं है। ये purely and purely it is the movement of official reserves with a view to settle the BOP, with a view to settle और make the BOP come into equilibrium. सिर्फ इतना सा काम है, ठीक है।
तो एक बार हम फिर से अभी देखते हैं। हमने बनाया BOP. BOP के अंदर एक तरफ लिखेंगे हम इनफ्लोज, एक तरफ होते हैं हमारे आउटफ्लोज। ये inflow और ये आउटफ्लो हम दो अकाउंट्स में बनाते हैं, यानी कि BOP के दो अंग हैं, एक करंट अकाउंट और एक कैपिटल अकाउंट। करंट अकाउंट में भी inflow हो रहा है, करंट अकाउंट में भी आउटफ्लो हो रहा है, कैपिटल अकाउंट में भी inflow हो रहा है, कैपिटल अकाउंट में भी आउटफ्लो हो रहा है। सो इसका inflow और इसका आउटफ्लो माइनस करके इसका एक बैलेंस आता है जिसको हम बोलते हैं बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट। इसका inflow और इसका आउटफ्लो माइनस करके भी एक बैलेंस आता है जिसको बोलते हैं बैलेंस ऑफ कैपिटल अकाउंट। अब ये जो बैलेंस आया है और ये जो बैलेंस आया है, ये बैलेंस को जोड़ दिया जाता है। जोड़ने से हमारे पास overall balance of BOP account आता है। अब ये जो ओवरऑल बैलेंस है, ये ओवरऑल बैलेंस तीन हो सकते हैं। या तो ये बैलेंस जीरो हो जाएगा, यानी कि balance of payment अपने इक्विलिब्रियम पे होगा। balance of payment जब जीरो होगा तो इसका मतलब BOP इक्विलिब्रियम पे होगा। या ये बैलेंस सरप्लस दिखाएगा पॉजिटिव, या ये नेगेटिव दिखाएगा यानी कि डेफिसिट, डेफिसिट, ठीक है। अब चाहे ये सरप्लस में है चाहे ये डेफिसिट में, इसका मतलब ये डिसइक्विलिब्रियम में है। और डिसइक्विलिब्रियम के केस में ही केवल, इस केस में ही केवल आरबीआई को, सेंट्रल बैंक जो होता है किसी भी देश का, ज़रूरी नहीं है हम सिर्फ इंडिया की ही BOP की बात कर रहे हैं, किसी भी देश का BOP ऐसे ही बनता है, तो उसका सेंट्रल बैंक जो है इस डिसइक्विलिब्रियम को ठीक करेगा। ठीक करने के लिए वो क्या करेगा, अकोमोडेटिंग आइटम्स या अकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शन करेगा। अकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शन जो होती है वो दो प्रकार की होती है, या तो ट्रांसफर टू ऑफिशियल रिजर्व या फिर transfer from official reserve. Transfer to official reserve का मतलब क्या है, ये जो BOP का सरप्लस है इसको उठा के आरबीआई अपनी रिजर्व में ऐड कर लेगा और क्या बोलेगा कि हमारे पास जो फॉरेन currency foreign exchange की रिजर्व है वो बढ़ गई। ठीक है, सरप्लस के केस में ऐसा होता है। और अगर balance of payment deficit में है कमी है BOP के अंदर, तो आरबीआई क्या करेगा, आरबीआई यहाँ से रिजर्व निकाल के इसको पूरा कर देगा। जो कमी आई है उसके अंदर, BOP के अंदर, उसको पूरा भी तो करना है। तो पूरा कैसे करेगा, आरबीआई बोलेगा हमारी रिजर्व में से हमने पैसा वहाँ पर दे दिया और हमने उस अकाउंट को नलीफाई, जीरो बैलेंस कर दिया। ऐसा करने से आरबीआई की जो रिजर्व्स हैं वो घट जाएँगी, कम हो जाएँगी। इसको बोलते हैं अकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शन। और इस अकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शन में कोई किसी प्रकार का कोई सामान नहीं आ रहा, कोई सामान जा नहीं रहा, कोई एक्सपोर्ट इंपोर्ट नहीं है, कोई सर्विसेज, कोई फैक्टर सर्विसेज, कोई करंट ट्रांसफर, कुछ भी नहीं हो रहा। सिर्फ क्या हो रहा है, movement of official reserve of central bank. बस यहाँ तो तिजोरी में पैसे ऐड हो रहे हैं, आरबीआई की रिजर्व बढ़ेंगी। यहाँ तिजोरी से पैसा कम हो रहा है, आरबीआई की रिजर्व्स घटेंगी। दैट्स इट। फिर आते हैं हम अगले पॉइंट पर अपने, वो है बैलेंस ऑफ ट्रेड और balance of payment में क्या अंतर है। आपको पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से एक क्वेश्चन आएगा जिसमें वो बोलेगा what is the difference between BOT and BOP. BOT current account में विजिबल ट्रेड था, बीओटी करंट अकाउंट का विजिबल ट्रेड था, तो it is only related to goods. पहली बात, ये तो सिर्फ गुड्स का है। दूसरा, कैपिटल ट्रांजैक्शंस नहीं आती हैं, कैपिटल अकाउंट का तो नहीं है ना बीओटी, करंट अकाउंट का है। फिर ये एक नैरो कॉन्सेप्ट है क्योंकि बीओटी करंट अकाउंट का हिस्सा है और करंट अकाउंट BOP का एक पार्ट है। इसका मतलब जो BOP है वो बड़ा कॉन्सेप्ट है, ओवरऑल BOP, उसका बहुत छोटा सा अंग है बीओटी। BOP सारी ट्रांजैक्शंस को जोड़ के आता है, गुड्स भी, सर्विसेज भी, कैपिटल भी, करंट भी, सब कुछ जोड़ दो तो BOP का बैलेंस आता है। और बीओटी, बीओटी तो केवल करंट अकाउंट में भी सिर्फ विजिबल ट्रेड है, गुड्स से रिलेटेड। तो BOP एक वाइडर कॉन्सेप्ट है, इसमें करंट कैपिटल दोनों ट्रांजैक्शंस आ जाती हैं, और बीओटी केवल केवल करंट अकाउंट में सिर्फ गुड्स का ही विजिबल ट्रेड है। बीओटी फेवरेबल भी हो सकता है, अनफेवरेबल भी हो सकता है, प्लस में भी आ सकता है, माइनस में भी आ सकता है, जीरो भी हो सकता है, लेकिन जो BOP है वो हमेशा अल्टीमेटली सेटल कर दिया जाएगा, अल्टीमेटली उसको बैलेंस कर दिया जाएगा। वो अगर डिसइक्विलिब्रियम में होगा भी, उसको इक्विलिब्रियम में कौन ले आएगा, आरबीआई अकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शन करके, अकोमोडेटिंग आइटम लगा के आरबीआई इसको सेटल कर देगा। बीओटी का जो डेफिसिट है वो BOP पूरा कर देती है। मैंने बोला ना, करंट अकाउंट में अगर कोई डेफिसिट आ रहा है उसको पूरा करने की जिम्मेदारी कैपिटल अकाउंट उठाता है, ठीक है। तो बीओटी का जो डेफिसिट है वो BOP तो पूरा कर देगा, लेकिन BOP का डेफिसिट बीओटी पूरा नहीं कर सकता। बीओटी के कारण तो BOP का डेफिसिट आता है। तो deficit in BOP can not be met through BOT.
BOT is not a true indicator of prosperity of a country. BOT तो केवल गुड्स की बात कर रहा है ना, बाकी सारी बातों की तो चर्चा BOT में होती ही नहीं है। लेकिन BOP तो overall economic performance of the country दिखाता है, इसलिए BOP खुद में पूरा BOP official true indicator of performance of the economy होता है। ठीक है, तो ये एग्जाम जो डिफरेंस है ये आपको <clears throat> समझ आता है। हम अपने लास्ट पार्ट पे चलते हैं। So what are the causes of disequilibrium in BOP? BOP में डिसइक्विलिब्रियम क्यों आता है, यानी कि BOP में सरप्लस क्यों आया और BOP में डेफिसिट क्यों आया, BOP क्यों खुद में जीरो नहीं हुआ, डिसइक्विलिब्रियम का कारण क्या है ये समझते हैं। कहते हैं बहुत सारे कारण हो सकते हैं BOP के सरप्लस और BOP के डेफिसिट के आने के। सबसे पहला कारण है economic factors affecting the economy. हमारे देश में जो इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं वो बहुत बड़ा रोल प्ले करेंगे हमारा BOP को सरप्लस या डेफिसिट में लाने में। जैसे कि जब हमारे देश के एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के बीच में बहुत बड़ा डिफरेंस होगा, जब हमारे देश के exports और imports में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होगा, यानी कि इंपोर्ट बहुत ज़्यादा होंगे एक्सपोर्ट से तो डेफिसिट का कारण बनेंगे, और अगर एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा होंगे इंपोर्ट से तो सरप्लस क्रिएट करेंगे। Large scale development expenditure which causes large import. अगर हमारे देश में, हमारा देश तो डेवलपिंग है ना, तो यहाँ पर रोड्स, इंफ्रास्ट्रक्चर, बिल्डिंग्स वगैरह सब कुछ बनाने के लिए बहुत सारा मटेरियल, बहुत सारी चीज़ें बाहर से इंपोर्ट होती हैं। अब इंपोर्ट जब ज़्यादा होंगी ना डेवलपमेंट एक्टिविटी को करने के लिए, तो फिर यहाँ से तो foreign exchange बाहर जानी ही है, इसका मतलब फिर BOP deficit में आएगा ही आएगा। अगर हमारे देश में high domestic prices of goods हैं, अगर हमारे देश में डोमेस्टिक गुड्स बहुत हाई हैं, रेट पे चल रहे हैं, और बाहर से चीपर सामान हम खरीद सकते हैं, जैसे कि चाइनीज़ मार्केट से हम चाइना का जो सामान लेके आते हैं वो थोड़ा सस्ता मिलता है हमारे डोमेस्टिकली मैन्युफैक्चर्ड गुड्स से, तो अगर ऐसा हो कि देश के अंदरूनी सामान जो बन रहा है, डोमेस्टिक प्रोडक्शन हो रही है, वो महँगी है और बाहर से जो सामान इंडिया में आएगा वो सस्ता है, तो हर व्यक्ति बाहर से सामान इंडिया में ले आएगा, और बाहर से सामान जब इंडिया में ज़्यादा आएगा तो वो इंपोर्ट बढ़ा देगा, और इंपोर्ट बढ़ने से यहाँ की foreign exchange बाहर जानी शुरू हो जाएगी। तो फिर वो एक कारण बनेगा हमारे देश में BOP का डेफिसिट लाने में। और फिर कुछ साइक्लिकल फ्लक्चुएशंस होती हैं जो हर इकोनॉमी जिस साइकिल के थ्रू गुजरती है, है ना, बूम, रिसेशन, डिप्रेशन, रिकवरी, ये जनरल बिजनेस एक्टिविटी के कारण भी हमारे देश में कभी सरप्लस क्रिएट होगा, कभी डेफिसिट होगा, तो ये ऐसा चलता रहता है। These are the economic factors जो हमारे balance of payment को अफेक्ट करती हैं। फिर पॉलिटिकल फैक्टर्स भी होंगे, पॉलिटिकल रीजंस भी होते हैं किसी भी देश के अंदर जो balance of payment पे असर डालते हैं। जैसे कि अगर किसी देश में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो, डिस्टर्बेंस हो, तो फिर उस देश में कोई भी बाहर का इन्वेस्टर इंटरेस्टेड नहीं होता। अगर हमारे देश में दंगे फसाद ही होते रहें, हमारे देश में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो, हमारे देश में पॉलिटिकल जो मशीनरी है वो काम नहीं करती हो, तो फिर किसी को भी कॉन्फिडेंस नहीं आएगा इंडियन इकोनॉमी पे। और जब आपको कॉन्फिडेंस नहीं होता, इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस नहीं होता हमारे देश के ऊपर, तो वो पैसा inflow नहीं करता, वो एफडीआई नहीं लगाता है। ठीक है, तो ऐसे कारण से हमारे देश में एफडीआई आना बंद हो जाएगा। अगर पॉलिसी पैरालिसिस हो, है ना, अगर पॉलिसी स्ट्रक्चर अच्छे ना हो, अगर टैक्सेशन में क्लैरिटी ना हो, तो हमारे देश में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स नहीं आएँगी। और एफडीआई नहीं आएगी तो शायद हमारा balance of payment नेगेटिव दिखाना शुरू कर दे। और ऐसा भी होता है अगर यहाँ पर दंगे फसाद होने शुरू हो जाए, अगर यहाँ पर पॉलिटिकल पोजीशंस अच्छी ना रहें देश की, तो फिर यहाँ से कैपिटल outflow भी होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो these will call, uh, cause large capital outflows from the country by foreign investors and inflow of fresh capital will be hindered. तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होना बहुत ज़रूरी होता है। फिर आते हैं कुछ सोशल फैक्टर्स। सोशल फैक्टर जैसे कई बार हमारे fashion, taste and preferences change हो जाते हैं, जिसके कारण से हम इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को अफेक्ट करते हैं। बाहर का जैसे कि एप्पल आईफोन अगर मान लो बाहर बनते देश के, देश में ना बने और सारे लोग एप्पल की तरफ ही अपना रुझान रखें, तो बहुत सारा जो हमारा, अ, इंपोर्ट है वो एप्पल आईफोन्स का हो जाएगा। और इंपोर्ट अगर ज़्यादा होगा, वो इंपोर्ट के कारण हमारा जो foreign exchange है वो यहाँ पर BOP में डेफिसिट क्रिएट करना शुरू कर देगा। ये क्यों हो रहा है? क्योंकि टेस्ट, प्रेफरेंस, फैशन, लोग बाहर से इन्फ्लुएंस हो जाएँगे, तो उससे हमारा जो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट है वो अफेक्ट होता है। और एक्सपोर्ट इंपोर्ट ही मेजर कारण है किसी भी देश का balance of payment को सरप्लस या डेफिसिट में लाने का। अब अगर हमारे देश में हाई पॉपुलेशन ग्रोथ होगी, in poor countries adversely affect their BOP because it increases the need of import and decreases their ability or capacity to export. कोई भी देश जिसके अंदर पॉपुलेशन ग्रोथ बहुत ज़्यादा है तो उसको अपनी जनता को सामान मुहैया कराने के लिए इंपोर्ट का सहारा लेना पड़ता है। तो इंपोर्ट बढ़ता है, एक्सपोर्ट बढ़ नहीं पाता, जिसके कारण इम्बैलेंस क्रिएट होता है BOP के अंदर और वो डेफिसिट का कारण बन सकता है। तो हमें रीजंस तीन तरह से लिखने हैं, इकोनॉमिक फैक्टर्स, सोशल फैक्टर्स और पॉलिटिकल फैक्टर्स। अब आती है बात, अगर BOP में डिसइक्विलिब्रियम आ जाए, यानी कि अगर BOP में डेफिसिट हो या BOP में सरप्लस हो, तो उसको ठीक कैसे करें? ठीक तो करना पड़ेगा ना। ऐसा नहीं हो सकता कि एक देश में डेफिसिट चल रहा है, यानी कि एक देश के foreign currency बाहर जाती जा रही है, जाती जा रही है और वो चुप करके बैठा रहे। Every country has to take some steps, measures to correct this disequilibrium in the BOP. Majorly deficit को एड्रेस करना जरूरी है। जब BOP नेगेटिव होता है उसको ठीक करना जरूरी है, पॉजिटिव का तो फिर भी हम अच्छा मान सकते हैं।
अब कहते हैं डिसइक्विलिब्रियम मेनली डेफिसिट को कैसे सुधारा जाए, कैसे ठीक किया जाए। सबसे पहला काम है exports को बढ़ावा देके, exports को प्रमोट करो, क्योंकि जब हम exports ज़्यादा करेंगे, देश से सामान बाहर जाएगा तो बाहर से जो फॉरेन मुद्रा है, foreign currency है, वो इंडिया में आएगी, और foreign currency, foreign exchange आएगी तो वो हमारे balance of payment के डेफिसिट को ठीक करेगी। तो हमें एक्सपोर्ट प्रमोशंस करने हैं, और ये प्रमोशंस कैसे होंगे? जब आप इंसेंटिवाइज करोगे मैन्युफैक्चरिंग को, जब आप इंसेंटिवाइज करोगे प्रोडक्शन को, तभी तो यहाँ से सामान एक्सपोर्ट होगा। और एक्सपोर्ट प्रमोशन के साथ साथ imports को डिस्करेज करने की भी कोई कोशिश होनी चाहिए। कोई ना कोई इंपोर्ट सैंक्शन लगने चाहिए, कोई ना कोई इंपोर्ट कंट्रोल्स लगने चाहिए, ताकि इंपोर्ट रोके जा सके और एक्सपोर्ट बढ़ाए जा सके, तो ये जो इम्बैलेंस आया हुआ है BOP के अंदर ये सुधर सके। सेकंड, डीवैल्यूएशन का सहारा लिया जा सकता है। हमने पढ़ा ना अपने जो चैप्टर पढ़ा था हमने foreign exchange का, उसमें डीवैल्यूएशन ऑफ डोमेस्टिक currency, तो डीवैल्यूएशन का मदद हम ले सकते हैं। डीवैल्यूएशन करती क्या है, हमारी currency की वैल्यू को घटा देती है in response to a foreign currency और in relation to a foreign currency. ऐसा करने से exports ल्यूक्रेटिव हो जाते हैं, exports को बढ़ावा मिलता है और इंपोर्ट जो है उसके ऊपर रोक लगती है कि because import महंगे हो जाते हैं। तो इंपोर्ट को कम करने के लिए, exports को बढ़ाने के लिए डीवैल्यूएशन भी एक तरीका है जो सरकार अपना सकती है, पर डीवैल्यूएशन सरकार ही कर सकती है, है ना, बाय पासिंग एन ऑर्डर। फिर है depreciation of domestic currency. Devaluation तो सोच समझ के प्लान करके सरकार करती है, डेप्रीसिएशन तो डिमांड एंड सप्लाई के कारण अपने आप होती है। अब अगर डेप्रीसिएशन हो रही है हमारी currency की, तो वो exports को ल्यूक्रेटिव अपने आप ही कर देगी, और सरकार फिर ऐसी सिचुएशन में जो इंडियन currency उसको डेप्रिशिएट होने देगी, रोकेगी नहीं, ठीक है। So like devaluation, depreciation leads to fall in the external purchasing power of the currency. Depreciation occurs in a free market system where demand and supply plays a role, ठीक है। तो अगर ये डेप्रिसिएशन अपने आप होने दें तब भी exports महंगे हो जाएंगे और और इंपोर्ट भी महंगे होंगे, लेकिन एक्सपोर्ट महंगे जब होते हैं तो वो फायदे के होते हैं और इंपोर्ट जब महंगे होते हैं वो नुकसान क्रिएट करते हैं। तो डीवैल्यूएशन और डेप्रीसिएशन के द्वारा exports को बढ़ावा और इंपोर्ट पे रोक लगती है। फिर सरकार कहीं ना कहीं exchange कंट्रोल भी ला सकती है। Exchange कंट्रोल का मतलब क्या है कि government should control the foreign exchange by ordering all the exporters to surrender their foreign exchange to central bank and then ration them out against licensed importer. तो exchange कंट्रोल क्या होता है, जहां पर सरकार कहती है कि जिस जिसके पास भी foreign currency है वो सारी foreign currency अपनी सरेंडर कर दो सेंट्रल बैंक को, और फिर सेंट्रल बैंक उसको इंसेंटिवाइज करके चेक करके इंपोर्टर्स को देता है कि इतनी मात्रा में आप इस currency का यूज करके सामान इंपोर्ट कर सकते हो। तो इस तरह से exchange को कंट्रोल किया जाता है, मैनेज किया जाता है उसकी सप्लाई और डिमांड को।
फिर है बाय रिड्यूसिंग द इन्फ्लेशन. अगर हमारे देश के अंदर डोमेस्टिक इन्फ्लेशन, रिटेल इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा होगी और बाहर का सामान सस्ता होगा तो इंपोर्ट ल्यूक्रेटिव होते हैं लोगों के लिए, तो इंपोर्ट अच्छे लगते हैं लोगों को करने के लिए। ऐसा रोका जा सकता है अगर अंदरूनी जो इन्फ्लेशन है, डोमेस्टिक इन्फ्लेशन है, उसको कंट्रोल कर लिया जाए। जैसे ही डोमेस्टिक इन्फ्लेशन को कंट्रोल करेंगे प्राइसेस सस्ते हो जाएंगे, यानी कि जो हमारा सामान है वो भी बाहर के इंपोर्टेड सामान के तुलना में सस्ता दिखेगा, तो फिर इंपोर्ट्स पे रोक लग जाएगी अपने आप ऑटोमेटिकली, और हमारे देश का जो सामान है वही डोमेस्टिकली प्रोड्यूस सामान ही देश खरीद रहा होगा। तो इस तरह से इन्फ्लेशन को रोक के इंपोर्ट को रोका जा सकता है। लास्ट है इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शन और इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन। इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शन और इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन का भी मदद सरकार लेती है जब सरकार कुछ ना कुछ कंडीशन लगा देती है, कुछ टाइम पीरियड के लिए कोई ना कोई सामान का इंपोर्ट बैन कर देती है। जैसे कई बार गोल्ड का इंपोर्ट बैन कर देगी, उसके ऊपर क्वांटिटी का एक, अ, कोटा लगा देगी कि इससे ज़्यादा कोट, अ, जो आप गोल्ड है वो आप इंपोर्ट नहीं कर सकते किसी बाहर के देश से। फिर पाम ऑयल के ऊपर कई बार रोक लगा दी जाती है, है ना। तो ये इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस का जो काम है ये सरकार करती है ताकि वो डोमेस्टिक मार्केट के अंदर से बाहर पैसा ना जाने दे, और क्योंकि अगर यहाँ से पैसा बाहर जाता है तो वो balance of payment में डेफिसिट क्रिएट करता है, उसको रोकने के लिए सरकार ये सब कुछ कर सकती है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा जो चैप्टर है वो हो जाता है जी the end. So balance of payment जो चैप्टर है वो हमने कंप्लीट कर लिया है। तो बच्चों इस सीरीज में आपने मेरे साथ बने रहना है, हम सारा का सारा सिलेबस अपना रिवाइज करेंगे, अकाउंट्स का भी, इकोनॉमिक्स का भी। आपको कुछ भी डाउट अगर आ रहा है अभी भी तो आप मेरे को वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताते रहना, और इसी तरह से आप पढ़ते रहिए, बोर्ड एग्जाम्स की तैयारी करते रहिए। बाय।